मदल कर आजों की धार को मैं मुद्रादी हूँ जगाती उसकी धारा बहुत सुख चैन पादी हूँ ना मेरे शक्त है उनके लिए जो क्रक्रली दोही है गजराज से प्यार है जिनको उहे कभी ताथ ना दी हूँ गजराज जिसे प्यान है दिनको उहे कभी ताथ ना दी हूँ गजराज बान संतोशी नागर पुराना धंटरी रोड रायपूर के बोरिया खुर्द में यह 230 एकर में फैला हुआ है उत्में से सो एकर को पाट कर ननुरंचे शेत्र बनाया जा रहा है गजराज बर्तमान में महत्यवल 130 एकर ही रह गया है उझे भी पाट पाट कर पैसा खेकर लिया जा रहा है गजराज बर्तमान लशा अप्चियंत ही खराब है चारों ओर से बस्तलाप पाटों कर दखर रहा है हमारी यह मांग है कि समूर 230 एकर को जलशेत्र बनाया जाए पर्यावरण मजल संट्रक्षर के लिए हम समस्तर राइब होना करवादियों को एक साथ भी सरा आगे बढ़ना होगा पर्यावरण संट्रक्षर केवल सरकार अत्मात्मूर संस्थाव की इसन में दानी है परंदू इसकार के लिए हम सभी सो एक साथ में सरा आगे बढ़ना होगा सभी हमें अपने इसकारे में सफल्टा प्राप रहो सकती है गजराज बांगे बहुत बढ़ा चल्ट है समभग है कि वह इस शहर का समस्य बढ़ा तला है यह इतना ही पुदाना है जितना की बुढ़ा तला महराज बन तला मगर इस ओर को ज्यान ही नहीं दे रहा है मेरा आप सभी से अनुरोद है कि आप सभी मोड रायपूर मोड जिम्मितारी के इस इस लोगत का चरितार करते हुए इस अभ्यान में अपना सहियोग दे मेरा आप सभी से अनुरोद है कि आप सभी इस अभ्यान में अपना सहियोग दे आज गज़रा चीछी कर कह रहा है कि मुझे बचाओ मैं तुभारा वही गज़रा हूँ जो तुम्हें हर द्याले में दुख में तुखाया वो मैं ही हूँ जिसके किनारे पर जाकर तुम्हें शांती का अलब होता था वो मैं ही हूँ जो जो तुम्हें मेरी याद नहीं आती क्या अपनों मेरी जरुदत नहीं है क्या मैं तुम्हारा अपना नहीं अब आप लोगी बताएए कि गज़राज के इने सवालों का है किसी के पास जवाब जिया कर रहे हैं उनके लिए आप अपने हाप मों ही खज़ाता हैं और खुद को ही बचाएं यदि प्रत्य एक वेक्टी ऐसा समझने लगे तो सम्मध है कि खज़ाता है हमें एक होना होगा हमें खज़ाता को बचाना ही होगा यह भगवान की दियर है और यहां हमारे जीवन के लिए अच्चा जावच्च आजिकाज में ही चली आ रही हमारी परंफरा और एजिहातिक आज लुट्ट होने की कदार पर है लोग जीवन में धार्मिक खान होने के कारण यहां हमारी संस्टी में रखी मती हुई है चिस्तु रख रखाओं के आज़ाओं के चलते ही यहां एजिहातिक परुच आज लुट्ट होने की कदार पर है हमारे यह अभ्यान की संसा अपर सरकार के खिराफ नहीं है बंजी गजराज के अपने संपूर्ण आखार यारी 230 एकर में थापित नहीं हो जाता तब तक उसके अपर के रख्या के लिए हम सब रख्य रहेंगे करना गजराज भी कहेगा कि अभी तो गजराज हूँ मैं फिर मैं बीता हुआ अकल बन जाओगा नहोंगा मेरा कोई भविश्य और मैं अजीद में कहीं खो जाओगा बन जाएगी फिर मेरी भी सिर्फ एक खहानी एक धिधरा और एक साथ गजराज लखाई जोने वो पर ग्लुप एक दिन देकर अपने अस्रित्म जी खुरवाणी देकर अपने अच्षित्म जी खुरवाणी जब हम छोटे थे तब हमारे माता पिता में हमें वाल वोस्टर बढ़ा इसमें हमारी प्रत्रती का भी हाद हो तो ब्रकूल भिवतर होते हैं ये धरा ही तो है जिसके हम अन्नों गाते हैं तब आज हम भोज़न करवादे हैं आज हम इतने बड़े हो जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारे माता पे का भुजूर्ग हो जाते हैं कब हमारा उनके प्रक्रप्रटी थि और श्यान रखे वेता ही व्हींका ख्यान रखे उन्हें श्यान रखे worldview कि हम उनका ख्यान रखे वेता है नुद नडीस अलाब जल इन सब्की हमें आवशोक्ता नहीं वे इसलिए हमें कज्ञात हो कि इसे भी कि मत्ता बचाना होगा मेरा आप सभी से अस्वोष है कि आप सभी इस गुई में अपना हर सम्मा प्रियों कुझाए आईए आज हम सब में सर्फारत मां को इस बत्ता देए